आना टीवी की तरफ से आप सभी लोगों को chaitra navratri की हार्दिक शुभकामनाएं। क्या आपने कभी सोचा है नवरात्रि दो बार क्यों मनाई जाती है? अगर नहीं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। नवरात्रि साल में दो बार मनाए जाते हैं, एक चैत्र में और दूसरा आश्विन में। इन दोनों नवरात्रियों को अलग-अलग नामों से जाना जाता है। chaitra navratri को वसंत नवरात्रि या सख्त नवरात्रि कहा जाता है, जबकि आश्विन नवरात्रि को शारदीय नवरात्रि या दुर्गा पूजा कहा जाता है। आपको बता दें कि नवरात्रि मनाए जाने के पीछे कई कारण हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख कारण है। पहला धार्मिक कारण जो हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। हिंदू धर्म में नवरात्रि देवी दुर्गा की पूजा का एक महत्वपूर्ण त्योहार है। chaitra navratri को नववर्ष के रूप में भी मनाया जाता है, इसलिए इस अवसर पर देवी दुर्गा की पूजा करके भक्त नववर्ष की शुभकामनाएं मांगते हैं। आश्विन नवरात्रि को भी देवी दुर्गा की पूजा का एक महत्वपूर्ण त्योहार मनाया जाता है। इस अवसर पर देवी दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए भक्त पूरे नौ दिनों तक उपवास और व्रत रखते हैं। वहीं दूसरा ऋतु परिवर्तन। chaitra navratri गर्मी के मौसम के आगमन का प्रतीक है, जबकि आश्विन नवरात्रि सर्दी के मौसम के आगमन का प्रतीक है। इसलिए इस समय देवी दुर्गा की पूजा करके भक्त प्रकृति की शक्ति और नवीनता का आवाहन करते हैं। इसलिए हम नवरात्रि साल में दो बार मानते हैं। कैसा लगा हमारा वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिएगा आना टीवी के साथ।